हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक तो मैं चनल तो आज मैं बताने वाली हूं घेरे की कटिंग किस तरह से करें इस तरह घेरे का की कटिंग तो इसके लिए यहां अमरे लफ रॉक तो घेरे की लेंद है 30 तो हमारा वेस्ट हमारा यहां पर वेस्ट है 24 तो जितना भी आपका वेस्ट है उसको दिवाइड़ बाइ 4 करेंगे तो 24 डिवाइड़ बाइ 4 वन फोर्थ क्या आया 6 तो यहां पर हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे 6 इंचिस तो सपोस्थ हमारा क्लोफ है यह बॉक्स तो यह वाला जो उपर का पार्थ है वो क्लोफ का क्लोस पार्थ है और यह रेफ्ट में भी जो है वो भी close part है cloth का वो cloth पे भी बताती हूं इसके बाद cutting यह हमारा four folded fabric है cloth तो जहां पर यह edge वाला part है वहां पर हम waste की marking करेंगे तो waste की हम length किस तरह से लेंगे जितना भी अपना waste है उसे six से rewrite करेंगे तो यहां पर four तो यहां पर हम length लेंगे four inches पर mark करेंगे mark करते हो एक circle बना लेंगे वो marking से तो यहां पर length है हमारी four inches उसके निच्छे से हम गहरे की length ले लेंगे जितना भी आपका गहरा है उसकी length marking कर लेंगे तो यह है एक simple formula गहरे की cutting का हम इसकी length waste से six divide करके length लेंगे waste की length तो यहां पर हम कपड़े पर hold करेंगे तो मैंने यहां पर कपड़े को one fold किया इसके बाद इसे two fold कर लिया टोटल four fold कर लिया है मैंने इसके बाद हम उपर इसकी waste marking कर लेंगे जिसकी मैंने बताया formula इसे cut कर लेंगे उसके बाद उपर उपर के edge से हम इसकी गहरे की length जितना भी आपका गहरा वो marking से है वो और place उपर का four inches इस तरह से हम mark कर लेंगे और यह जो मैंने marking की है उसे cut कर लेंगे हम यही process लेंगे लेंगास में भी cut कर सकते है गाउंस full flare gowns में भी cut कर सकते है यही formula है friends तो यह हमारी cutting हो चुकी है इसे हम open कर लेंगे तो open करने के बाद हम यह जो cloth ford किया हुआ है उसे भी हम cut कर लेंगे ताकि front and back अलग अलग हो जाएं तो यह हो गया हमरे umbrella gear की cutting अगर हम इसे लहंगे में cut कर रहे है तो उपर इसमें belt attach कर लेंगे फ्रॉक के लिए बना रहे है तो उपर yoke pot attach कर लेंगे simple है friends अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें कमेंट करें अपने family members के साथ share करें thank you thank you for watching